अगिया जो हमारे पत्रकार मित्र हैं ये एक भी नहीं लिखता ये दिन भर ये बहिया चांद की बात करेंगे, कॉरबेट PARC की बात करेंगे, राफाइल हवाई जास की पूजा करके दिखाएंगे, अपने देखा होगा राजनाच सिंग फ्रांस गए राफाइल हवाई जास क यहनोंने 35,000 करोर रुपए चोरी किये हैं मगर चोरी के बारे में मीडिया वाले नहीं लिखेंगे क्यों कि यह सब यह मीडिया वाले सब के सब उध्योग पतियों के कंट्रोल में हैं उध्योग पति कहते हैं इनको भाईया आज यह चापना है आज चलो चांद की बात करेंगे कल भाईया मोधी जी कॉर्बेट पार्क जा रहे हैं कॉर्बेट पार्क की बात होगी चलो भाईया आज 370 की बात करो चलो भाईया आज जम्मू कश्मीर की बात करो अले भाई रोजगार की बात कब करोगे किसानों की समस्य की बात कब करोगे नरेंद्रमोदी की पुब्लिसिटी होती है नरेंद्रमोदी परश्टाचार की बात करते हैं मुझे एक बात बताओ यह जो टेलिवेजिन में इनका चहरा आता रहता है अकबारों में इनका चहरा आता रहता है क्या यह मुफ्त में आता है क्या ये फ्री में आता है किया ये न्यूस पेपर वाले अखबार वाले इनको फ्री में मतलब जगे दे रहे हैं किया नहीं भाई साब ये आपका पैसा लूट लूट कर इनको पकड़ा रहे हैं इसलिए नरेंद्र मोदी का चेहरा आपको रोज देखना पड़ता है लोकसवा के चुनाओ के समय बीजेपी ने नरेंद्र मोदी जी ने कहा था हर बैंक अकाउंट में छे हजार रुपए डाले जाएंगे मिले? मिले? पिछले चुनाओ ने कहा था हर बैंक अकाउंट में पंद्रा लाख रुपए डाले जाएंगे मिले? नहीं मिले? अच्छा कपास का क्या जाम मिलता है? चार हजार? नरेंद्र मोदी जी ने क्या बोला था? तो जहां भी यह जाते हैं कोई ना कोई जूट बोल जाते हैं ध्यान आपका सही मुद्दों से दूर ले जाते हैं कभी चांद की बात करेंगे कभी 370 की बात होगी कभी कॉर्वेट पार्क में पिक्चर बनाएंगे मगर जो आपके सामने मुद्दे हैं जो आपका दिल का दर्द है किसानों के सामने जो समस्या है युवाओं के सामने जो बेरोजगारी दिखाई दे रही है उसके बारे में नरेंद्र मोदी कुछ नहीं बोलेंगे एक शब्द नहीं बोलेंगे आपसे कहा था महराष्टा में किसानों का कर्जा माफ होगा हो गया तो मुझे बताईए ये जो सारा धेर सारा पैसा है ये कहां जा रहा है ये कहां जा रहा है ये विज़ा मालिया के 9000 करोर रुपए अन्य लंबानी के 30,000 करोर रुपए ललत मोदी निरव मोदी मेउल चौक्षी 35,000 करोर रुपए कुछी दिन पहले नरेंद्र मोदी ने कॉर्प्रेट टैक्स माफ किया है हिंदुस्तान के 15 सबसे अमीर लोगों का एक लाक 25,000 करोर रुपए एक दिन में टैक्स माफ किया है पिछले पाँच सालों में पाँच लाक 50,000 करोर रुपए हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पतियों का करजा माफ किया है अम्बानी अदानी नाम जानते हूँ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ इनका कर देते हैं अदानी को हिंदुस्तान के सारे पॉर्ट पकड़ा दिए यहां पे आपकी कॉल माइन प्राइवटाइज करा दी हिंदुस्तान पेट्रोलियम को प्राइविटाइज कराने जा रहे हैं एर इंडिया को प्राइविटाइज कराने जा रहे है पूरा का पूरा देश 15-20 लोगों के हवाले कर रहे है किसान आता मत्या करे युवा बटकता रहे रोजगार पूरी जिंदगी बर रोजगार ढूं कि बाईयों और बेहनों उनको काम दे रखा है आप समझिए नरेंद्र मोधी जी को अंबानी ने अदानी ने काम दे रखा है कि सीदी सी बात है नरेंद्र मोधी अंबानी और अदानी का लाउड स्पीकर है उसका एक ही काम है आपका ध्यान कभी उधर कभी इधर कभी उपर कभी नीचे ले जाने का नरेंद्र मोधी का और कोई काम नहीं है और जब आप इधर देखते हो उधर देखते हो नरेन्र मोदी हिंदुस्तान का पूरा पूरा पैसा इन 15-20 लोगों को पकड़ा देता है यह reality है सचाई है देखिए हिंदुस्तान की अर्ध वेवस्ता हमारी शक्ति है अर्ध वेवस्ता चलाता कौन है अर्ध वेवस्ता को अंबानी अधानी नहीं चलाते हैं अर्ध वेवस्ता को गरीब किसान मजदूर बेरोजगार युवा चोटा दुकानदार मिडल साइस बिस्नेस वाला यह लोग चलाते हैं हमने मन्रेगा किया सीधा वा सीधा 35,000 करोड रुपए हमने हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के जेब में डला 70,000 करोड रुपए हमने किसान का कर्जा माफ किया मध्यप्रदेश, 36 गर, राजिस्तान, पंजाब, करनाटक जहां भी हमारी सरकारे पल चले जाएए हमने किसानों का कर्जा माफ किया हम गरीब लोगों के जेब में पैसा क्यूं डालना चाहरे है इसका कारण है इसके पीचे सोच है जैसे ही गरीब जनता के जेब में पैसा आता है चाहे वो मन्रेगा के माधियम से, चाहे वो किसान कर्जा माफी के माधियम से, जैसे ही गरीब व्यक्ति के जेब में पैसा आता है, वो माल खरीदना शुरू करता है, टूथ ब्रश, टूथ प्रेश, साबन, वो खरीदना शुरू करता है, जैसे ही वो माल खरीदना शुरू कर जैसे ही फैक्टरियां माल बनाना शुरू कर देती हैं, जैसे ही फैक्टरियां माल बनाना शुरू कर देती हैं, हिंदुस्तान के अडवय वस्ता चालू हो जाती है, सीधी जी बात, अब हो क्या रहा है, पूरा का पूरा पैसा आपके जेब में से चीन कर, चोटे बिजनेस व बड़े उद्योग पतियों में डाला जा रहा है मंद्रिय का वो चलाने में 35,000 क्रोड रुपएं लगते साल के कुछी दिन पहले नरेंद्र मोदी ने 1,25,000 क्रोड रुपएं एक दिन के अंदर माफ कर दिये आपके जेब का पैसा छीन कर मालिया जैसे चोरों के हाथ अधानी जैसे लोगों के हाथ में और महराश्चरा की जंता ने न मन पना लिया है यहां पे गरीब लोगों की सरकार बनने जा रही है किसानों की, मज़दूरों की, छोटे दुकानदानों की, स्मॉल और मीडियम बिजनस वालों की मैं कुछी दिन पहले गुजराद गया वहाँ पे छोटे वियापारियों ने मुझे कहा देखिए हमें तो नरेंद्र मोदी ने बरबाद कर दिया है करम कर दिया है मैंने पूचा कैसे? कहते हैं, देखिए हमारा हीरे का डंदा था कपड़े का डंदा था आज कल गुजरात में 24 घंटा GST के बाद, नोट बंदी के बाद 24 घंटा हमसे रिश्वत मांगने कभी पुलिस वाले आते हैं कभी अपसर आते हैं कभी इंकम टािक्स वाले आते हैं 24 घंटे हम GST वो हम बढ़ते हैं और फिर उनको पैसा देते हैं 24 घंटे हम उनको पैसा देताह नारा पूरा का पूरा बिजनस ठप हो गया खत wal कि और यही काहनी महराष्ट्रा में यही काहानी घुजुरात में करनाटक में सब जगे यही काहनी है जो काम करता है उसकी रीड की अड़ी नरेंद्र मोधी ने तोड़ दी और जो रिश्वत लेता है इंकम डैक्स वाले यह सारे के सारे लोग इनको पूरा का पूरा आपका पैसा पकड़ा दिया नरेंद्र मोधी ने और यह चलेगा आप देखना अभी जो हालत है न छे महिने बाद देखना आज जो बेरोजगारी है उससे छे महिने में दुगनी हो जाएगी तो आपकी हालत जब तक नरेंद्र मोधी जी वहां बैटे हुए तब तक सुधरने वाली नहीं है आपके सामने एक ही ऑप्शन है महराश्रा में सरकार बना दो कॉंग्रेश पार्टी एंसीपी की सरकार बना दो महराश्रा में हम ठीक कर देंगे अभी दिल्ले के चुला में सोड़ा समय है वहाँ पर बाद में ठीक होगा मगर आपका आपके सामने ऑपर्चुनिटी अभी आप इसको ठीक करिए नोट बंदी की आपसे कहा था काले धन के खिलाफ लड़ाई है आपने पूरे देश को लाइन में देखा माता जी आप थी ना, लाइन में? नोट बंदी में खडी थी नआ आप उस लाइन में आपने अधानी जी को, अम्बाईनी जी को देखा था क्या? वह खड़े थे, क्या लाइन में? उस लाइन में आपने अरब पतियों को चोरों को देखा? एक नहीं खड़ा था मगर किसान खड़े थे मजदूर खड़े थे चोटे दुकांदार खड़े थे आपके जेमें ते पैसा निकाला नरेंद्र मोधी ने का काले धन के खिलाब लड़ाई है मुझे फांसी लगा दो कहते हैं अगर काला धन वापिस नहीं आया मुझे फांसी लगा दो वो निरभ मोधी भाग गया 35,000 प्रोड लेके विजा मालिया भाग गया फिर फांसी के बाद नरेंद्र मोधी ने नहीं की फिर जी एस्टी पे चले गए जी एस्टी के बाद पुलवामा पुलवामा के बाद 370 मगर जो आपके सामने मुश्किल है उसके बारे में नरेंद्र बहुत ही बात नहीं करेगा और ना उनको हल करेगा लाउड स्पिकर है अम्बानी और अधानी का बस जैसे जेब काटी जाती है ना जेब काटने से पहले जो जेब काटता है धियान को इदोर उतर करता है ना वैसे ही नरेंद्र मोदी आपके जेब में से पैसा निकाल कर हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरब पतियों को दे रहे हैं और जो हिंदुस्तान के पब्लिक सेक्टर के कंपनीज हैं, नवरतना, इंडियन ओल कोपरेशन, हिंदुस्तान पेट्रोलियम, यहां पर आपके जो कोल माइन्स थी, रेलवे स्केशन, एक के बाद एक एक आप देखना, यह सब की सब अमबानी और अदानी के हाथ कर दिये जा पेट्रोल की कंपनियां, भारत है एक के बाद एक हल, सब की सब, सबसे बड़े उद्योग पतियों के हवाली कर दी जाएंगे, यह पैसा आपका है, यह कंपनियां आपकी हैं, यह देश आपका है, यह देश दो-तीन लोगों का नहीं है, यह देश हिंदुस्तान के किसानों का है, मस्दूरों का है, छोटे दुकांदारों का है, युगाओ का है, और आपको लड़ना पड़ेगा, मिलके हम सब को खड़ा होना पड़ेगा, नहीं तो यह पूरा का पूरा देश बच देश देंगे, तो यह मैं आपको कहना चाहता था, महाराष्ट्रा में कॉंगरेस पूर से आप आए मेरी बात सुननें इसके लिए बहुत अभारी हूं बहुत-भहुत धन्यवाद नमस्कार कि विरोधी पक्षित कि अजय को